नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग में जो ट्रांसफ़र्स चल रहे हैं। वैसे तो सभी विभागों में ट्रांसफ़र हो रहे हैं, लेकिन चिकित्सा विभाग में भी काफ़ी बड़े स्तर पर ट्रांसफ़र किए गए हैं और उन्हीं को लेकर के एक याचिका राजस्थान हाईकोर्ट में लगाई गई थी और अब राजस्थान हाईकोर्ट ने एक बड़ा फैसला दिया है, या यूँ कहें बड़ा झटका दिया है सरकार को। और यहाँ पर चिकित्सा कार्मिकों के पक्ष में सरकार ने, सॉरी, हाईकोर्ट ने फैसला देते हुए उन तबादला आदेशों को निरस्त कर दिया है। बड़ी अपडेट है, पूरी कहानी क्या है वो बताते हैं। सबसे पहले तो ये समझिए आप लोग राजस्थान हाईकोर्ट का अहम फैसला, और सबसे बड़ी बात यह है जोधपुर हाईकोर्ट का ये फैसला है। राज्य सरकार ने चिकित्सा कार्मिकों को सरप्लस मानते हुए किया अंतर जिला स्थानांतरण, यानी कि चिकित्सा विभाग ने जिन अधिकारी कर्मचारियों के ट्रांसफ़र किए, डॉक्टर्स के किए, जो भी आता है ए टू जेड, तो उनको सरप्लस बताया गया, यानी कि संख्या में ज़्यादा बताया गया और इस तरीके से उनको जिला बदल दिया गया, उनका अंतर जिला ट्रांसफ़र कर दिया गया और हाईकोर्ट ने राज्य सरकार के आदेशों को निरस्त कर दिया है। यानी कि जो जो याचिकाकर्ता थे, जो हाईकोर्ट पहुँचे थे और उनका अंतर जिला ट्रांसफ़र किया गया था, उन सभी आदेशों को राजस्थान हाईकोर्ट ने निरस्त कर दिया है। और ये पूरी खबर है आप लोगों के सामने। और जिन्होंने याचिकाकर्ताओं ने याचिका लगाई थी, रिट लगाई थी कोर्ट में, उनको पूर्व स्थान पर नियुक्ति देने के निर्देश दिए गए हैं राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से। तो ये भीलवाड़ा निवासी रविंद्र कुमार टेलर और अन्य ने याचिका दायर की थी और बहुत बड़ा मामला है वैसे तो ये, लेकिन आपको समझने के लिए इतना काफ़ी है कि ज़्यादा लोग इससे प्रभावित होंगे नहीं, क्योंकि जो जो राजस्थान हाईकोर्ट में पहुँचे थे उन्हीं को ये यहाँ पर है, इनके ही ट्रांसफ़र राजस्थान हाईकोर्ट ने निरस्त किए हैं। और इसमें जो पंचायत राज विभाग का कुछ मामला है, काफ़ी लंबी कहानी है वो तो खैर आप क्या ही बताएँ, इसीलिए इनका जो ट्रांसफ़र है किया गया था और इनका स्थानांतरण पंद्रह छः दो हज़ार बाईस से किया गया है, यानी कि पंद्रह जून को ही कर दिया गया था, उस टाइम का ये है। और अब इनके ट्रांसफ़र को राजस्थान हाईकोर्ट ने अवैध करार दिया है और इनके ट्रांसफ़र्स हैं रद्द किए गए हैं। यानी कि ये जो फैसला है जिन जिन्होंने याचिका लगाई थी उन उन लोगों के लिए ही मान्य होगा, अन्य पर इसका कोई असर नहीं होगा। अगर किसी कार्मिक का इसी तरीके से ट्रांसफ़र हुआ है, जिस तरीके से इन लोगों ने याचिका लगाई है इनका हुआ है, तो आप भी राजस्थान हाई कोर्ट जा कर के अपना तबादला निरस्त करवा सकते हैं। इससे बेहतर कोई और तरीका नहीं है। तो धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि।